क्रायोजेनिक है क्या ? अगर आप डिक्ष्नरी में सर्थ करें तो क्रायोजेनिक का मतलब होता है बहुत कम तापमान या मैं यूँ कहूँ एक ऐसा तापमान जिस पर Gases को Liquid बनाया जा सके उसे क्रायोजेनिक तापमान कहा जाएगा एक cryogenic engine में cryogenic fuel और oxidizer का इस्तेमाल किया जाता है अब आप समझी गए होंगे कि उन दोनों को बहुत कम तापमान पे store किया जाता होगा एक cryogenic rocket engine के इंधन के रूप में hydrogen को minus 253 degree और oxygen को oxidizer के रूप में minus 183 degree पर store किया जाता है अब सवाल ये आता है कि अगर दो तरह के rocket हमने पहले ही बना लिये तो तीसरे तरह का rocket बनाने की जरौत क्यों आन पड़ी देखो इसका कारण है ताकत एक cryogenic fuel पर आधारित rocket solid और liquid propellant के मुकाबले प्रती kilogram जादा ताकत उत्पन करता है जादा ताकत का मतलब है जादा भारी समान को space में ले जा सकता है